तो यार अगर आप student हो, अगर आप कोई laptop search और कर रहे हो, अगर आपने video editing भी करना है, 1080 पर, and अगर आपने gaming भी करना है, normal setting पर, अगर आपने MS office पे काम करना, कोई loaded file ले है, जास कोई loaded software पे काम करना, कोई heavy software पे काम करना है, ये video मैं specially आपके लिए कर रहा हूँ, because यार मुझे बहुत मैसी करते, splash range में, बंदे बहुत पुझे है, मुझे laptop चाहिए, अगर आप मैंने programming करना है, मैंने coding करना है, मैंने कोई heavy software यूज़ करना है, मैंने photo editing करना है, ऐसे question मुझे बहुत बंदे करते हैं, तो start करते है, अगर आपका भी budget is 40,000 है, 40,000 के budget में मैं आपको बहुत loaded laptop जो है, वो बताने वाला हूँ, तो start करते है, सीधी बात करते है, number five की, number five की बात करूं, number five पर यार मैंने रखी है, my notebook 14 को, तो सबसे पहले मैं आपको बता दो, इसको number five पर रखने का एक reason है, वो ये reason देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन upgrade करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है, जो कि सच में minus point आजाता है, अगर इसके में price range की बात करूं, आपको 41,000 के budget में MI notebook 14 देखने को मिल जाते है, इसका display quality बहुत ही है, build quality बहुत अगरी मिल जाते है, उसके साथ साथ भी अगर आप data एंटर्जिस करते हैं, अगर आपका काम आपके लिए यह best deal हो सकते है, प्लस आपको full HD प्लस इसके साथ web camera free देखने को मिल जाता है, तो plus point तो इस laptop के देखने को मिल जाता है, लेकिन minus point भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप RAM को upgrade नहीं कर सकते, अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता है, तो या 12GB ही अगर आपको द देखने को मिल जाता है, आपको Intel UHD Graphic भी देखने को मिल जाता है, आपको MX350 2GB भी देखने को मिल जाता है, लेकिन 2GB का जो price है, वो जादा increase हो जाता है, वो आपको 47,000 के budget में देखने को मिल जाता है, तो इस budget अपने price range से वो बहुत आगे निकल जाता है, तो मैं आपको recommend न तो आप देख लेना अगर आप आप लिए और जाते हो आप जाते हो अभी बात करें तो यह डिस्प्ले की बातों को 40-inch Full HD प्लस डिस्पले देखने को मिल जाती है जो की एंटीक लेड डिस्पले है प्रसाइसर की बात करूं को i5 10th generation के साथ देखने को मिलता है तो प्रसाइसर बहुत अगड़ा है ठीक है सिस्थम की बात करूं आपको विंटो 10 में जाती है लेटेस्ट वर्जन 64-bit के साथ बैंटरी की बात कर देता है प्लस आपको 65 वाट का फास चार्जर देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं आपको 41,000 के बज़र में मैं नोटबुक फोर्डिंग देखने को मिल जाएगी तो यहां मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया मैं नोटबुक फोर्डिंग के वैसे यार लैपटाउप पूरा लोड़ेड है लेकिन माइनस पांट थोड़ा सा आ जाता है तो यहां को इस बटेर रेंज में मैं है HP 14 को तो यहार बहुत बन्दे मुझे मैं से होता है कि त्रस्ट बना हुआ है लोगों का पर टाथ होता है तो आपको बता देना चाहतों कि यह नहीं होते ठीक है आоссुसा बहुत ज़्यादा सही कर रहा है लिनुवो बहुत ज़्यादा सही कर रहा है अपको आगे पता चल जाएगा लेकिन अगर मैं बात करूँ एच पी फॉर्डिंग की तो यार यह लैप्टोप आपको मतलो ब्लैक कलर में इसका कलर बहुत उट करता है ठीक है मैं आपको रिक्मे कर सकते हैं तो यार अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टर यूज करना है ऑफिस वर्क के लिए चाहिए या स्टुडेंट ओपर ठीक है मल्टी टास्किंग करना है या अगर आपने डेली यूज के लिए इस लैक्टप को लेना है तो आप ले सकते हो इसली नॉर्मली आप काम क दिस्प्ले मिल जाते हैं जो कि 16 रिफ्रेश रेट के साथ आती है अगर और आप एक्स्टा पे कर सकते हो आपको HP का ही लैपटप चाहिए तो मैं आपको कहाना चाहता हूं कि आप आप 11th जुनरेशन के और चल जायना विकास वह ले टेस्ट पर सेट उसके आप प्रहों आपको 256 GB SSC देत्शने को मिल जाएंद आपको 256 GB भी मिल जाइगी लेकिन उसका प्राइस ओरा हैằngे से इंग्रीज हो जागा ठुक है काड को कोई जरूरत पढ़ती है रैम की जा स्टोरेज की तो वो रैम से ही लेगा उसका कोई अपना स्टोरेज नहीं देखने को मिलता तो उसको कहते है इंटिग्रेटेड डैडिकेटेड होते है जिसकी अपनी स्टोरेज होती है लाइक 2GB 4GB 8GB जितना भी मतलब होता है ठीक ह अपको विंडू 10 देखने को मिल जाता है प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 वर जन बैटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ आपको 40,500 के बजरे में HP 14 देखने को मिल जाता है तो बही मेन स्पैसिफिकेशन अपको बता दे है प्लस में आपको कहा देना चाता हूं अगर आप भी अन बंदम में से आते हैं जण星 पी ऑडल का ही लेप्टाप चाहिए मैं आपको कहा रहा है कि आप HP 14 के और जा सकते हैं, मैं आपको प्लस ये भी कहना चाता हूँ, अगर आपने लेना है, HP का laptop ही लेना है तो भई आपको recommend करना जाता हूँ आप i3 11th generation के और चल जाना, अगर आप extra थोड़ा सा पीक कर, ब्लाक कर, बहुत सही लगता है, अगर कोई भी बंदा ब्लाक कलर में ले रहा है, तो भई मुझे command section में जरूर बताना की, भई मैंने ब्लाक कलर में लिया है, लिंक पर वाड़ किया, आपको description box में देखने को मिल जागा, अब या आगे बात करते हैं, number 3, number 3 की बात करूए है, number 3 पर मैंने रखा Lenovo IdeaPad Slim 3i को, अगर इस laptop की बात करूए है, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसका price बहुत जादा सही है, आपको 37,000 के budget में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाता है, प्लस इसके साथ आपको Lenovo Bag भी देखने को मिल जाता है, जो कि Lenovo laptop bag है, जिसके price की मैं बात करूए, आपको 2000 के budget range में वो bag देखने को मिल जाता है, तो आप अंदाशा लगा सकते हो, कि ये laptop आपको 35,000 के budget में देखने को मिल जाता है, एंड स्पैसिफिकेशन भी बहुत अगड़े मिल जाते हैं, मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता देता हूँ, आपको i3 देखने को मिल जाता है, 10th generation के साथ, उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जागी, जिसको आप expandable कर जाते हो, 12GB तक, प्लस आपको SSD देखने को मिल जाता है, लाइट वीट लैप्टोपर, प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है, 2019 वर्जन, तो यहर में स्पैसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, Lenovo IdeaPad Slim 3i के, यहर स्पैसिफिकेशन के बहुत ज्यादा तगड़ा है, प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा सही है, एंड भई जो बैग देखने को मिलता है, उसका प्राइस 2000 देखने को मिल जाता है, अगर आप सर्च आट करना चाहते हो, आप दे सकते हो, बाई, Amazon आपके फून में भी है, flip card आपके फू नंबर टू की बात करूँ, नंबर टू पर यार मैंने रखिया, Asus Zenbook Ultra 15 को अगर इस लैप्टाप की बात करूँ, सबसे पहले आपको lightweight and stylish design देखने को मिल जाता है, इसके color वगारा बहुत प्यार है, आपको बहुत पसंद आने वाला है, प्लस असूस एक trusted brand है, टॉप brand में स से आता है, तो भई अगर आपने इस laptop की और जाना है, आप जा सकता है, प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये 2020 model है, इसके price range की बात करूँ, ये laptop आपको 41,000 ये 42,000 के बढ़र में मिलेगा, बट भई अगर आप इसको ले ले तो आपके लिए best deal हो सकता है, आपको i3 11th generation के साथ मिलता है, जो की latest processor है, इसके अपर कोई भी processor नहीं देखने को मिलता है, प्लस आपको 8GB RAM मिल जाते है, expandable आपको 16GB तक प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है, प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कि आपको इसले मैं stylish design त provide कर देता है, अगर मैं इसकी weight की बात करूँ, आपको 1kg 800 gram में Asus Vivovic Ultra 15 देखने को मिल जाता है, मैं आपको जो main specification है थोड़े से बता देता हूँ, आपको deeply थोड़ा सा पता चल जाएगा, तो यह display की बात को 15.16 full HD plus display मिल जाते है, जो की 16 refresh rate के साथ आते है, पर sensor की बात अगर आपको 1TV HDD देखने को मिलते है ना यार उसकी और बिल्कुल भी मत जाना, ऐसे मत देखना है कि आपको 1TV सूरे देखने हो मिलते है, यार 1TV में अगर आपको data अगरा transfer करते हो ना बहुत पकने वाले है, वो बहुत गंदी चीज़ है, मैं उसको recommend नहीं करता है, अगर अगर आपने लेनी है, तो पही SSD आपके लिए best लिए हो सकते है, चाहिए अगर आपने 256 ले ली ना वो भी बहुत जाता है, अगर आपने data अगरा transfer करना है, जल्दी कर देता है, इस comparison किया जाए, HDD के साथ है, ग्राफिक कार्ण की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाता हो, प्र ultra 15 देखने को मिल जाएगा, तो भई, main specification तो मैंने बता दी आपको asus laptop के अभी ज्यादा समय खराब नहीं करते है, आगे बात करते है, number one की, number one की बात करने से पहले भई, मैं आपको इतना कहते हैं, अगर आपका ब्रेट 40,000 से अप पर नहीं जा सकता है, लेकिन अगर आप 5000 extra pay कर सकते हो, तो आपके लिए best है, asus Zenbook जो मैंने आपको बताई है, वो आपके लिए best deal हो सकते है, आप उसके और चल जाना, लेकिन अगर आप 5000 एक्स्टा पे कर सकते हो, मैं आपको recommend करना चाता हूँ, आप चल जाना, इस इस Spire 5 के और अगर इस laptop की बात करूँ, अगर जगा 10th generation के साथ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, जो कि आप upgrade कर सकते हो, 16GB तक आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती है, प्लस आपको 2GB जो है, graphic card देखने को मिल जाती है, तो अगर आपने office work के लिए चाहिए, अगर आपने ऐसा student यूज़ करना है, उसके बाद भी अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है, gaming करना जाती हो, normal setting पर, अगर आपने 1080p पर video acting करनी है, ये laptop आपके लिए perfect deal हो जकता है, और ये आपको 45,000 के बदर में मिल जागा, मैं इसका link प्रवाइड कर दूँगा, कई पर इसकी offer भी लगती रहती है, और भी system में देखने को मिल जाता है, लेकिन आपको 14-inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS panel display है, प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करो, आपको 8GB RAM मिल जाती है, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, ग्राफिक कार की बातों को NVIDIA G4 MX350 देखने को मिल जाता है, जो कि 2GB के साथ आता है, प्रेडिन सेस् अगर आपने को heavy software यूज़ करना है, 5-6 hours का ही battery backup परवाइड करेगा, ठीक है, अगर आप normal यूज़ करते हो, फिर आपको 8 hours का battery backup परवाइड करते है, तो उससे ज्यादा भी कर देगा, अगर आप ज्यादा यूज़ ही नहीं करोगे, तो बैंटरी जो बैंटरी है, वो ज्य अगर आपने video editing करने हैं, gaming करने हैं, अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना है, आप इस laptop के और जा सकते हो, बहुत अगरा मिल जाते हो, उसके बात अगर आपने ऐसा creator काम करना, ऐसा developer काम करना, student और office पर के लिए चाहिए, अगर आप teachers और पढ़ते हो, पढ़ाते हो, आपक 7000 के बजर में मिल जाता है, जो कि सच में पैसाफसोल laptop है, तो यार अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिये, जो भी आप लेना चाहते हो, सभी के link मैंने provide की हो है, अगर आप देखना चाहते हो, चावड करना चाहते हो, जैसे भी गरना जाते हो, आप कर सकते हो, तो यार अभ नेक्स वीडियो में जी वीडियो के चाहते, धन्यू